लग रही है ना फ्रेंड्स, बहुत ही यम्मी और क्रीमी आइसक्रीम की रेसिपी बहुत ही झटपट बन करके रेडी होती है। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कप दूध लिया। अगर आप कम मात्रा में बना रहे हैं तो आप इसको सिर्फ एक कप दूध में भी बना सकते हैं, मगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो यहाँ पे आप दो कप यूज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने दो कप दूध यूज किया है। अब मतलब आप क्वांटिटी अपने हिसाब से रख सकते हैं। और यहाँ पे हमने लिया है चार चम्मच चीनी, इसी सेम चम्मच से चार चम्मच चीनी ली है और चीनी भी हम ऐड कर देंगे इसमें। और फ्रेंड्स मीठा चीनी मतलब आप अपने हिसाब से ही ऐड करिए कि कितना मतलब मीठा आपको रखना है उस हिसाब से। और यहाँ पे हमने एक चम्मच कॉर्नफ्लोर ले लिया है और इसमें थोड़ा सा दूध ऐड किया और अब इसको अच्छे से चम्मच की मदद से हिलाते हुए मिक्स करना है। खूब अच्छे तरीके से मिक्स करिएगा फ्रेंड्स, इसमें कहीं भी गुठलियाँ ना रहें, मतलब कि कहीं भी इसमें इकट्ठा ना हो ये कॉर्नफ्लोर आपका। और खूब अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिएगा। और मिक्स करने के बाद इसको हमें फ्रेंड्स इसी दूध में ऐड कर देंगे, जो कि दूध हमने आगे से कढ़ाई में रखा है। और अब इसको ऐड करने के बाद इधर हम गैस की फ्लेम को ऑन करके और गैस पे हम रखेंगे कढ़ाई। तो देखिए हाँ, गैस की फ्लेम को ऑन करके कढ़ाई रख दिया है हमने। और कढ़ाई रख देने के बाद इसको अब हम चलाना शुरू करेंगे, क्योंकि जब तक इसमें उबाल नहीं आए ना फ्रेंड्स, तब तक इसको हमें प्रॉपर तरीके से चलाते रहना है। जब चलाते रहेंगे तो इसमें ये नीचे कढ़ाई के तले में लगेगा नहीं और अच्छे तरीके से चलाते हुए हमें इसको पकाना है। और जब खूब अच्छे तरीके से उबाल आने लगे तब इसको मतलब कि तब थोड़ा सा चलाना आप कम कर सकते हैं। और फ्रेंड्स अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे कि हम जो भी नया वीडियो लेकर के आएँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। और वीडियो को बगैर स्किप किए हुए देखिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे कि आपकी भी रेसिपी परफेक्ट बने। और इधर देखिए फ्रेंड्स, खूब अच्छे तरीके से उबलते हुए हमारा दूध अब ये गाढ़ा होने लगा है और अच्छे से कितना अच्छा टेक्सचर लग रहा है। बहुत ही क्रीमी आइसक्रीम बनती है फ्रेंड्स, इस तरीके से बनाइए तो। इसमें मतलब कि आपको ज़्यादा कुछ भी ऐड करना, मिल्क पाउडर ऐड करना है ना कुछ, सिर्फ मतलब कि दो कप दूध में आप इतनी बेहतरीन आइसक्रीम बना सकते हैं फ्रेंड्स। और अगर आपको हमारी रेसिपी ज़रा भी अच्छी लगती हो तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। और देखिए इधर खूब अच्छे तरीके से हमारा ये टेक्सचर गाढ़ा हो गया है और अब इसको हम गैस के फ्लेम को यहाँ पे बंद कर देंगे। और गैस के फ्लेम को बंद कर देने के बाद इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद ये बहुत ही क्रीमी और गाढ़ा हो जाएगा फ्रेंड्स। और इधर देखिए फ्रेंड्स, आइसक्रीम को बनाने के लिए हमने एक आम ले लिया है। आम मतलब आप कोई सा भी ले सकते हैं, जो भी आम आपके पास उपलब्ध हो उस आम से आइसक्रीम बना सकते हैं। मगर आम अच्छी मतलब अच्छा पका हुआ रहेगा ना फ्रेंड्स, तो आपकी आइसक्रीम बहुत ही परफेक्ट तरीके से बनेगी और बहुत ही अच्छा कलर आएगा आइसक्रीम का। तो आम को मतलब लेते वक्त इस चीज़ का खास ख्याल रखिए कि आम आपका अच्छा पका हुआ होना चाहिए। जब आम अच्छा पका रहेगा तो आपकी आइसक्रीम बहुत ही परफेक्ट बनेगी, उसका कलर बहुत अच्छा आएगा। और इधर देखिए चक्कू की मदद से हम इसी तरीके से इसके छिलकों को उतार लेंगे।
आप चाहें तो छिलनी से भी छील सकते हैं, मगर हमने यहाँ पे देखिए चक्कू की मदद से ही उतार लिया है छिलका। और अब इसको हम काट लेंगे दो तीन पार्ट में, जितने टुकड़े मतलब इसके निकले उस हिसाब से हम काट लेंगे। और काटने के बाद इसके इसमें मतलब आम में जो भी गुद्दा हो अच्छे से निकालने के बाद फ्रेंड्स आप मतलब कि अपने हिसाब से एक आम हम, मैं ये आइसक्रीम एक आम के साथ बना रही हूँ। आप चाहें तो ज़्यादा क्वांटिटी में अगर बना रहे हैं तो ज़्यादा आम यूज कर सकते हैं। और बहुत ही परफेक्ट तरीके से ये इसको काट करके देखिए हमने रेडी कर लिया है। और अब इसको हमें ऐड करना है मिक्सर जार में। मिक्सर जार में ऐड कर देंगे। और मतलब कि आप अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो दो बार में पीसिए, कम बना रहे हैं तो एक बार में मतलब कि बना सकते हैं इसको। और इधर देखिए हमारा ये मिल्क भी खूब अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है, कितना गाढ़ा हो गया फ्रेंड्स। और अब इसको हमें मिक्सर जार में ऐड करना है। तो देखिए यहाँ पे हमने मिक्सर जार ऐड कर लिया, जिसमें आम हमने ऐड किया, सेम उसी मिक्सर जार में इस मिल्क को भी हम अच्छे से ऐड कर देंगे। और ऐड कर देने के बाद इसमें यहाँ पे देखिए दो चम्मच हमने घर की बनी हुई मलाई ली है और मलाई को भी हमने अच्छे से ऐड कर दिया है। और ऐड कर देने के बाद अच्छे से इसको हम पीस लेंगे। और मतलब इसको पीसते समय इस चीज़ का खास ख्याल रखिए फ्रेंड्स कि एक बार में चला के नहीं पीसना है। देखिए कितना क्रीमी टेक्सचर आया है इसका। इसको एक बार में चला करके नहीं पीसना है, इसको पीसते वक्त थोड़ा थोड़ा रुक रुक करके, रुक रुक करके आप जब चलाएंगी ना तो बहुत ही अच्छा क्रीमी पीस करके हमारा रेडी होगा mango ki ice cream का बेटर। और इसके बाद इसको देखिए यहाँ पे हमने एक कंटेनर ले लिया है और कंटेनर में इसको हमें ऐड करना है। जितना कंटेनर में आ जाएगा उतना हम यूज करेंगे, फिर उसके बाद और किसी और बर्तन में सेट कर देंगे। तो देखिए अच्छे से इसको थोड़ा सा हिला करके हमें सेट कर देना है। और सेट कर देने के बाद इसमें फ्रेंड्स आप चाहें तो यहाँ पे इसको सजाने के लिए ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। <clears throat> ड्राई फ्रूट आपके पास जो भी उपलब्ध हो वो ड्राई फ्रूट आप यूज कर सकते हैं। काजू बादाम यूज कर सकते हैं, पिस्ता यूज कर सकते हैं, या तो फिर अगर बगैर ड्राई फ्रूट्स के भी इसको बना सकते हैं। बहुत ही परफेक्ट तरीके से आइसक्रीम बन करके रेडी होती है फ्रेंड्स। और खाने में तो कितनी अच्छी लगती है, जब आप एक बार बनाएंगे तभी आपको समझ में आएगा। <clears throat> मेरे बताने से तो शायद आपको अच्छे से ना समझ में आए, थोड़ा गला मेरा ख़राब है फ्रेंड्स। और अब इसको अच्छे से देखिए यहाँ पे हम सजाने के लिए इसमें थोड़ा सा टूटी फ्रूटी यूज कर रहे हैं। और आप चाहें तो मतलब यूज करिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत है नहीं। इसके बगैर भी बहुत ही परफेक्ट आपकी आइसक्रीम लगेगी। और अब इसके ऐड कर देने के बाद इसमें हमें इसके ऊपर लगाना है सिल्वर पेपर। और सिल्वर पेपर फ्रेंड्स मतलब कि सिल्वर पेपर लगा देने से क्या है ना कि बहुत अच्छे से ये सेट हो जाएगी हमारी आइसक्रीम। Tutti frutti sir add कर देते हैं इसी तरीके से एक एक करके अच्छे से सेट करने में के लिए मैंने देखिए अच्छे से टूटी फ्रूटी ऐड कर दिया। और इसको ऐड कर देने के बाद थोड़ा सा इसको हिला देंगे, इस तरीके से सेट कर देंगे तो फिर अच्छे से सेट हो जाएगा। और सेट होने के बाद इसको हमें फ्रिज में रखना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देखिए सिल्वर पेपर हम अच्छे से प्रेस करते हुए लगा देंगे दोनों साइड से। हाथ से उसे अच्छे से प्रेस करना है सिल्वर पेपर को और इसके बाद अच्छे से सेट कर देना है हमें। और इसके बाद इसका ढक्कन जो है लगा देंगे। इस तरीके से सिल्वर पेपर लगाने से क्या है फ्रेंड्स ना कि इसमें बर्फ़ नहीं जमेगी और बहुत ही अच्छी तरीके से परफेक्ट आपकी आइसक्रीम बन करके रेडी होगी। और यहाँ पे देखिए हमने इस पर से ढक्कन भी लगा दिया और ढक्कन लगा करके इसको हमें फ्रिज में रखना है। आठ घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए फ्रेंड्स, तो आपकी बहुत ही परफेक्ट आइसक्रीम बन करके रेडी हो जाएगी। और आप या तो फिर आप ओवरनाइट भी रख सकते हैं इसको। और अब इसके बाद इसको हम रख देते हैं साइड में और जो हमारी बची हुई और आइसक्रीम का डो है इसको हम देखिए हमने आइसक्रीम का कप ले लिया है और अब इसमें ऐड कर देंगे। तो देखिए हमारा शायद एक कप के लगभग ही आइसक्रीम का डो बचा हुआ है और इसको इस तरीके से हमने इसमें ऐड कर दिया। और ऐड कर देने के बाद इसके ऊपर हमें सिल्वर पेपर नहीं लगाना है, इसका ढक्कन है, इसके ढक्कन से ही हम इसको अच्छे से कवर कर देंगे। ढक्कन से कवर करके फिर इसके बाद इसको हम फ्रिज में रख देंगे और इसको मतलब कि उसके साथ में ही हमें इसको भी रख देना है आठ घंटे के लिए फ्रिज में। और इधर देखिए फ्रेंड्स आठ घंटे हो गए हैं। आठ घंटे हो जाने के बाद अब हम देख लेते हैं आइसक्रीम को किसकी क्या हालत हुई है, आपके आपको दिखा देते हैं। देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छे तरीके से जम करके रेडी हो गई है आइसक्रीम, कितनी अच्छी लग रही है देखने में और मतलब कि बहुत ही अच्छी लग रही है। इसी तरीके से हम इसको चम्मच की मदद से निकालेंगे फ्रेंड्स आइसक्रीम को और इसको बाउल में सर्व करेंगे। तो अभी मतलब कि देखिए हम अच्छे से हमारा चम्मच से निकल नहीं रही है, इसको बड़े चम्मच से निकाली तो बहुत ही परफेक्ट तरीके से है। मेरे पास बड़ा वाला चम्मच नहीं था तो इसलिए मैं छोटे चम्मच से ही अच्छे से इसको निकाल रही हूँ। और इसी तरीके से हम आइसक्रीम को निकाल करके बाउल में सर्व करेंगे। और फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को बना करके ट्राई ज़रूर करिएगा और आपको हमारा बताया हुआ तरीका कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और सब्सक्राइब करने के साथ ही बेल आइकन दबा लीजिएगा, जिससे कि हम जो भी नया वीडियो लेकर के आएँ उसका नोटिफिकेशन आपको पहले मिले। तो चलिए हम आगे एक नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे, thanks for watching.